नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ photo lab एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो photo lab एप्लीकेशन क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़ सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाके आपको photo lab एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। अब गाइस जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के बाद आप देखेंगे बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर की साइड में अलग-अलग जो है कैटेगरी भी आपको मिल जाएगी। बहुत सारे अलग से यूनिक से थीम भी इसके अंदर आपको मिलेंगे। टॉप वाली है, ट्रेंडिंग है, रिसेंट है, इसके अंदर भी देख सकते हो लव वाले, हैंडसम वाले, बहुत सारी अलग-अलग जो है कैटेगरीज भी मिल जाएगी। अब देखेंगे नीचे की साइड में तो यहाँ पर आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने अलग-अलग कैटेगरीज वाले यहाँ पर जो है स्मार्ट फिल्टर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जिसमें आप अपनी फ़ोटो ऐड करके शानदार यहाँ पर वीडियो क्रिएट कर पाएंगे। अब नीचे की साइड में देखेंगे ये जो ऑप्शन है रिकमेंड वाला, इसके अंदर भी आप देखेंगे अलग-अलग फिल्टर्स आपको मिल जाएंगे जो कि गाइज आप जो यूज़ कर पाएंगे। थर्ड वाला ऑप्शन है फीड वाला, जिसके अंदर ये होम पेज आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग टेम्पलेट्स आपको मिल जाएंगे। उसके बाद न्यू वाले टेम्पलेट्स भी यहाँ पर शो हो जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर जो लास्ट में आप अपनी प्रोफाइल यहाँ पर देख सकते हो, जिसे यहाँ पर आप जो फेसबुक और गूगल से आप जो लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फोटो एडिट कैसे करते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हम फीड के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपनी फ़ोटो सेलेक्ट करके इस तरह की जो फ़ोटो है वो आप एडिट कर सकते हो, अपनी फ़ोटो को ऐसी बना सकते हैं, ठीक है ना। तो कैसे करेंगे ऐसी एडिट फ़ोटो अपनी कैसी बनाएंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम ये वाली जो फोटो, ये टेम्पलेट हम सेलेक्ट करेंगे, फिल्टर जो है टेम्पलेट जो है ये सेलेक्ट करेंगे और इसके अंदर अपनी फ़ोटो ऐड करेंगे। तो इसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो हमें क्या करना होगा, अपनी गैलरी से फ़ोटो सेलेक्ट करने, जो भी फ़ोटो आप ऐड करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो चलिए फॉर एग्जांपल हम क्या करते हैं, कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि गाइस ये वाली फ़ोटो हम सेलेक्ट करेंगे फॉर एग्जांपल, ठीक है ना। फ़ोटो मैंने सेलेक्ट कर ली। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इस एरो पे हम क्लिक करेंगे। एरो पे जैसे ही यहाँ पर हम क्लिक करेंगे उसके बाद एक तो प्रोसेसिंग यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। अब गाइस यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे जब तक ये प्रोसेसिंग जो यहाँ पर कंप्लीट हो जाए, ठीक है ना। तो गाइस देख सकते हो प्रोसेसिंग ये जो है कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर जो भी मैंने फ़ोटो सेलेक्ट की थी उस फोटो से यहाँ पर जो है फोटो एडिटिंग कंप्लीट तरीके से हो चुकी है, ठीक है ना। यहाँ पर कुछ भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ईजीली हमारा हमारी फ़ोटो जो है एडिट हो चुकी है। उसके बाद गैलरी में सेव करने के लिए क्या करना होगा, ऊपर की साइड में यहाँ पर आप देखेंगे शेयर वाला बटन मिलेगा, शेयर पे क्लिक करेंगे। शेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे डाउनलोड वाला बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। जैसे डाउनलोड वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे उसके बाद एक तो इमेज सेवेड, यहाँ पर हमारी इमेज जो है हमारी गैलरी के अंदर जो है सेव हो चुकी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो बहुत ही ईजी तरीके से गाइज इसके अंदर से जो भी फोटो एडिटिंग आप करना चाहते हो ईजी तरीके से आप जो है कर पाएंगे। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में photo lab एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।